गुड आफ्टोनून बच्चो आज हमारा थर्ड में टापिक है डिनॉमिनेटर और नियूमिनेटर में जो मतलब फ्रैक्शन में जो हम नंबर्स लिखते हैं तो उन में जो उपर वाला नंबर होता है उसको हम नियूमिनेटर कहते हैं और जो नीचे वाला होता है उसको हम डि करना है कि इन में से यानि की नियुमिनेटर कौन है और डिनॉमिनेटर कौन सा है तो यहां पे हम देखेंगे मैंने आपको बता दिया कि जो उपर वाला नंबर होता है उसको हम नियुमिनेटर बोलते है और जो नीचे वाला होता है उसको डिनॉमिनेटर कहते हैं तो अब यहा यहां पे numerator हमारा 5U है यह हमारा numerator हो गया तो यहां पे आप देखेंगे हम second question में है 10 by 15 तो इसमें हमें denominator देखना है तो denominator हमारा क्या आ जाएगा इसमें 15 तो यहां यहां पे हमने 2 by 6 fraction है इसमें भी हमने denominator देखना है तो इसमें भी यह 2 है हमारा numerator यहां पे हमने देखना है denominator तो यहां पे हमारा denominator है 10 तो इसी तरह से हम यह question खतम करते हैं आज का इतना है इससे आगे next time फिर दिखाऊंगी thank you